अब हम बात करते हैं जनसंख्या संगठन की आ, और दूसरी विशेषता जिसे हम धार्मिक संगठन का बात धार्मिक संगठन के विषय में बात करते हैं। बच्चों, हम सभी को पता है कि जब हम बात करते हैं कि हमारा जो देश है भारत, वो विविधता में एकता या अनेकता में एकता की जब हम बात कर रहे हैं तो हमने देखा था कि हमारे भारत में बहुत सारी भाषाओं को बोलने वाले और बहुत सारे धर्म को मानने वाले लोग जो हैं वो निवास करते हैं। और इसीलिए वो यहाँ पर ज़्यादा फल फूल रहे हैं क्योंकि हमारा भारत देश जो है वो हर धर्म को समान रूप से महत्व और प्राथमिकता देता है। उन्हें अपने धर्म के अनुसार उनके रीति रिवाज, खान पान, रहन सहन मानने की हर प्रकार से इस राष्ट्र में स्वतंत्रता है प्रत्येक धर्म को मानने वालों के लिए। इसीलिए हमारे देश में सभी तरह के जो धर्म को मानने वाले लोग हैं वो अपने आप को संरक्षित और सुरक्षित जो है वो महसूस करते हैं। तो बहुत से जो धर्म हैं वो हमारे देश में मिलते हैं। यदि हम बात करें तो हिंदू है, इस्लाम है, सिख है, ईसाई है, जैन धर्म को मानने वाले हैं, बौद्ध धर्म को मानने वाले हैं। तो आइए हम थोड़ा-थोड़ा इन सभी धर्मों के विषय में बात कर लेते हैं। आ, सभी ये जो धर्म हमने देखे उसमें अलग-अलग धर्मों की सभी की क्या विशेषताएं हैं और कितनी जनसंख्या जो है वो सभी राज्यों में इनकी देखने को मिलती है। तो पहले हम चर्चा कर लेते हैं हिंदू धर्म पर। हिंदू, हिंदू धर्म जो है वो भारतवर्ष का सबसे प्रमुख धर्म है और इस धर्म के अनेक संप्रदाय हैं, जैसे कि आर्य समाजी हैं, ब्रह्म समाज है और प्रमुख रूप से यदि हम बात करें जो राधा स्वामी को मानने वाले हैं और इसके अतिरिक्त ब्रह्म समाज, ये जो है वो हिंदू धर्म के अनेक संप्रदाय हैं। और इसके साथ साथ हम जो देखते हैं जैन हैं या हम सिख धर्म और बौद्ध धर्म की बात करें तो ये भी हिंदू धर्म के ही एक प्रमुख अंग जो हैं माने जाते हैं। हिंदू जनसंख्या जो है वो आपके असम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजोरम, मेघालय की हम बात करें, इसके बाद पंजाब हो गया, मणिपुर हो गया और केरल और उत्तर में जम्मू कश्मीर। इसके अतिरिक्त हाँ केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप को छोड़कर जो शेष सभी राज्य हैं और केंद्र शासित प्रदेश हैं, यहाँ पर आ, हिंदू जो धर्मावलंबी जनसंख्या है आ, उनकी संख्या लगभग 75 प्रतिशत और उससे भी अधिक देखने को मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं हिंदू धर्म के प्रमुख सिद्धांत कौन-कौन से हैं या हिंदू धर्म क्या कहता है, क्या मानता है। तो उसमें पहला है कि इस धर्म को जो मानने वाले हैं उनका परमपिता परमेश्वर पे अटूट विश्वास है। ये कर्म के साथ-साथ पुनर्जन्म और मोक्ष पर भी विश्वास रखते हैं। यदि हम उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना देखें तो इस जनगणना के अनुसार कुल जनसंख्या का लगभग sixty seven point two five percent जो है वो हिंदुओं का है। हम भारत के नक्शे में देखें तो जो पूरा उत्तर भारत का विशाल मैदान है और प्रायद्वीपीय भारत जो हमें नज़र आ रहा है, यहाँ पर ही हमें जो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं वो सबसे अधिक जनसंख्या यहाँ पर हमें मिलेगी। अब हम दूसरे धर्म इस्लाम धर्म की बात करते हैं। इस्लाम धर्म का भारत में हम आगमन कह सकते हैं कि आठवीं शताब्दी के पूर्व हुआ था और जैसे जैसे समय बढ़ता गया बारहवीं शताब्दी में मुस्लिम राज्य की स्थापना हुई और इस मुस्लिम राज्य की स्थापना के प्रचार प्रसार के साथ साथ इस्लाम धर्म का भी प्रचार प्रसार जो है वो बढ़ता गया। इस धर्म के, इस्लाम धर्म के दो प्रमुख संप्रदाय हमें देखने को मिलते हैं, शिया और सुन्नी। इस धर्म में जन्म दर जो है वो हमें धार्मिक कारणों से अधिक देखने को मिलता है और यदि हम कहें तो प्रमुख रूप से दो कारण हैं जिसके कारण इस धर्म में जन्म दर अधिक होता है। पहला तो इस धर्म को जो मानने वाले हैं उनमें बहुपत्नी प्रथा चलती है और साथ ही साथ या इस धर्म में परिवार नियोजन को निषेध माना गया है, जिसके कारण जन्म दर इस धर्म में हमें बहुत अधिक देखने को मिलती है। संख्या जो है वो हमें जम्मू कश्मीर में देखने को मिलती है। यहाँ पर लगभग 38.43 लाख जो है वो मुसलमान मिलते हैं और मात्र 19.30 लाख या 19.30 लाख हिंदू जनसंख्या देखने को मिलती है।
यहाँ कुल जनसंख्या, यदि हम पूरे जम्मू कश्मीर की कुल जनसंख्या को देख लें तो उसका 64.2 परसेंट जो पॉपुलेशन है वो सिर्फ मुसलमानों का है। और जम्मू कश्मीर के बाद स्थान आता है उत्तर प्रदेश का। यहाँ पर एक दशमलव सात सात करोड़ इस्लाम धर्म को मानने वाली जनसंख्या रहती है और यहाँ पर कुल जनसंख्या में सोलह प्रतिशत जो है वो मुसलमानों की है। और तीसरा स्थान जो है वो केरल का है, जहाँ पर चौवन लाख मुसलमान जनसंख्या रहती है। और इन सब के अतिरिक्त हम देख सकते हैं पश्चिम बंगाल, बिहार, आंध्र प्रदेश है, तमिलनाडु है, उसके बाद गुजरात है, दिल्ली है और लक्षद्वीप में भी हमें मुसलमान जनसंख्या की बहुलता देखने को मिलती है। फिर हम तीसरे धर्म ईसाई धर्म की बात करें तो हम देखेंगे कि भारत में जो रोमन कैथोलिक, एंग्लिकन, कैप्टिस्ट ईसाइयों की जो जनसंख्या है वो सबसे अधिक है। इस धर्म का जो विस्तार है वो यदि हम जाति के अनुसार देखें तो अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति में सबसे अधिक इस धर्म का विस्तार हुआ है। यदि वर्तमान में हम बात करें तो केरल, गोवा, दमन दीव, यहाँ पर इसके अलावा हम पौंडीचेरी की बात करें, फिर मिज़ोरम है, आपका नागालैंड है, फिर हम मणिपुर को देख लेते हैं, फिर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और आपका जो पूर्वी मध्य प्रदेश है, यहाँ पर इनकी जो संख्या है वो सबसे अधिक है। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या का लगभग दो दशमलव तीन तीन प्रतिशत ईसाई धर्म को मानने वाले लोगों की मिलती है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं सिख धर्म के विषय में। सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक देव ने की थी और इस धर्म को हिंदुओं के जो अनुसूचित जाति के लोगों ने अधिक अपनाया है। और ये जो धर्म है सिख धर्म, वो हिंदुओं का जो प्राचीन परमेश्वरवादी जो विचारधारा है हिंदुओं की, उनको ये सच्चे धर्म के रूप में अपनाते रहे हैं। हम बात करते हैं कि सिख धर्म जो है ये मूर्ति पूजा, जाति प्रथा और पुनर्जन्म, इन तीनों बातों का ये धर्म जो है वो खंडन करते हैं। इस धर्म को मानने वाले अनुयायियों के पास हमेशा पांच चीज़ें जो हैं वो रहती हैं, जिसमें हम बात करते हैं कच्छ, कृपाण है, कंघी है, कड़ा है और केश। ये इन आ, इनके अनुयायियों या इस धर्म को जो मानने वाले हैं उनके पास हमेशा आ, होता ही है। फिर आ, हम ये देखें कि भारत में इसकी सबसे अधिक जनसंख्या जो है वो हमारे पंजाब राज्य में मिलती है और पंजाब के बाद हम देखेंगे चंडीगढ़, दिल्ली और उत्तर प्रदेश का जो तराई इलाका है वहाँ पर और राजस्थान का जो गंगानगर जिला है यहाँ पर हमें इनकी संख्या सबसे अधिक देखने को मिलती है। यदि हम उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना की बात करें तो उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार इनकी संख्या जो है वो लगभग एक दशमलव आठ करोड़ थी, जो कुल जनसंख्या का दो दशमलव एक दो प्रतिशत थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। अब 2001 में ये जो जनसंख्या है वो बढ़कर एक दशमलव नौ दो करोड़ हो गई, जो कुल जनसंख्या का एक दशमलव आठ चार प्रतिशत है। इसके बाद हम बात करते हैं बौद्ध धर्म के विषय पर। बौद्ध धर्म जो है ये भी हिंदू धर्म की एक शाखा है और गौतम बुद्ध ने ईसा पूर्व छठवीं शताब्दी में बौद्ध धर्म का सबसे अधिक प्रचार प्रसार किया और वो गंगा की घाटी में किया था। फिर हम देखेंगे कि दसवीं शताब्दी के बाद भारत में धीरे-धीरे इस धर्म का लोप हो गया और इस धर्म के जो अनुयायी हैं, मानने वाले हैं, उनकी संख्या देश में मात्र 70 लाख जो है वो रह गई है। अब हम भारत में देखें तो महाराष्ट्र है आपका, महाराष्ट्र के बाद हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश, फिर लद्दाख, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। इसके साथ ही त्रिपुरा राज्यों में, अरुणाचल और त्रिपुरा राज्यों में इनकी जो संख्या है वो सबसे अधिक मिलती है, जो कुल जनसंख्या का 0.76% है। अब हम बात करते हैं जैन धर्म के विषय पर। जैन धर्म भी हिंदू धर्म की ही एक शाखा है और इसकी स्थापना छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व स्वामी महावीर ने की थी और इस धर्म के जो आ, को मानने वाले सबसे अधिक लोग जो हैं वो वैश्य समुदाय के होते हैं। इस धर्म का आ, इस धर्म के प्रमुख रूप से दो संप्रदाय हमें देखने को मिलते हैं, दिगंबर और श्वेतांबर। इनके जो अनुयायी हैं वो सबसे अधिक आ, हमें आ, उनकी संख्या लगभग 50 लाख है, जो यहाँ की कुल जनसंख्या का 0.59% है। ये मुख्य रूप से हमें गुजरात, महाराष्ट्र, फिर मध्य प्रदेश और राजस्थान में मिलते हैं।
फिर अगला धर्म है पारसी धर्म। पारसी धर्म जो है वो सातवीं शताब्दी में मुस्लिम जो धर्म था उसके अत्याचार से बचने के लिए फारस से भागकर भारत का जो ये पश्चिमी तटीय भाग है यहाँ पर आकर ये लोग बस गए। इस धर्म के जो मानने वाले हैं वो सूर्य और अग्नि की पूजा करते हैं और भारत में इस धर्म को मानने वाले लगभग 10 लाख लोग निवास करते हैं और अधिकांश जो पारसी समुदाय है वो मुंबई और गुजरात में बस गए हैं।